हेलो दोस्तों, मैं पूजा फिर से स्वागत करती हूँ आपका एक नई रेसिपी के साथ। तो आज हम बनाएंगे पाँच मिनट में दही बड़े। ये दही बड़े बहुत ही अलग है, लेकिन खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है। तो चलिए रेसिपी को फटाफट से शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ चना दाल लिया है, तो मैं इसे चने दाल से दही बड़े बनाऊँगी। तो मैंने यहाँ एक कप चना दाल लिया है और अच्छे से दो से तीन घंटे के लिए इसे फुला लिया था। तो ये अच्छे से फूल चुके हैं। तो बस अब इसे हम एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि हम इसका स्मूथ सा एक पेस्ट बना सकें। तो एक चम्मच इसमें हम डाल देंगे काली मिर्च और एक छोटा चम्मच हम डाल देंगे जीरा। बस हमें इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। तो देखिए मैंने पेस्ट बना लिया है। बिल्कुल इस तरीके का पेस्ट आप बना लें, तो बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लीजिएगा। तो इसे एक हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं ताकि इसे फेंटने में आसानी हो। साथ ही में इसमें हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच नमक और इसे कंटिन्यू चलाते हुए हमें तीन से चार मिनट के लिए फेंटना है। तो जब आप इसे तीन से चार मिनट के लिए कंटिन्यू चलाते हुए जब आप इसे फेंटेंगे तो आपको कलर चेंज होता दिखेगा। ये बिल्कुल लाइट जैसा हो जाएगा, तो आपको पता चल जाएगा कि ये अच्छे से फिट गया है, या आप इसे पानी में भी चेक कर सकते हैं। तो देखिए हमने इसे फेंट लिया है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। अब हम एक बाउल में लेते हैं दो कप दही। तो दही को अच्छे से हम फेंट लेंगे, अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें लम्स या गुठलियाँ ना हो। आधा ग्लास हम इसमें पानी डाल देंगे। तो हमें इसका एक पतला सा रस बनाना है। तो मैंने यहाँ कुल आधा गिलास पानी डाला है और देखिए दही इस तरीके का होना चाहिए, बिल्कुल इतना पतला। तो अब हम एक तड़का तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ एक पैन में एक चम्मच तेल डाला है। तेल को थोड़ा गर्म हो जाने देंगे और एक चम्मच इसमें हम डालेंगे चना दाल और एक चम्मच हम डालेंगे उड़द दाल, आधा छोटा चम्मच राई के दाने डालेंगे, आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे जीरा। इसे हम लाल हो जाने देंगे थोड़ा सा। और देखिए ये जैसे ही लाल हो जाएगा अब इसमें हम डाल देंगे एक मिर्ची का टुकड़ा, इस तरीके से तोड़कर हम डाल देंगे और इसे भी हम लाल कर लेंगे। और इस तरीके को हम डालेंगे दही में। ये बहुत ही चटपटा तड़का तैयार होता है दही वाला, बहुत ही टेस्टी लगता है ये तड़का वाला दही। तो अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे और नमक इसमें हम स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे।
और ये दही बड़े क्या दही तैयार हो गया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो तेल मैंने यहाँ रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा अब इसमें हम छोटे-छोटे बॉल्स की तरह इसमें हम डालेंगे जो चने दाल का हमने पेस्ट जो बनाया था। तो इस तरीके से हम गोल गोल बना लेंगे शेप में और बस इसे हम गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो गैस का फ्लेम आप बिल्कुल मीडियम टू हाई रख सकते हैं और इसे फ्राई होने में एक से दो मिनट लगता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो हाई फ्लेम पे आप इसे गोल्डन होने तक फ्राई कर लें। बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें उड़द दाल का दही बड़ा पसंद नहीं होता है, तो आप इसे चने दाल से दही बड़े बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। तो देखिए डेढ़ मिनट हो चुका है और अच्छे से थोड़ा गोल्डन हो चुका है, लेकिन आधे मिनट के लिए इसे हम और फ्राई कर लेंगे। और देखिए आधा मिनट हो चुका है और काफ़ी प्यारा कलर आया है। तो बस अब इसे हम निकाल लेते हैं। निकालने के बाद आप इसे गुनगुना पानी में डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरीके से डाल देती हूँ। तो अब इसमें हम दही वाले पानी में हम इस पकौड़ों को हम डाल देते हैं। तो देखिए अभी इस, इसके ऊपर ये तैर रहा है, लेकिन जब जैसे ही ये अच्छे से फूल जाएंगे तो ये अंदर, अंदर की तरफ हो जाएंगे, अच्छे से फूल जाएंगे। बस थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा हरा धनिया हम डाल देंगे कटा हुआ और मिक्स कर लेंगे। और बस मिक्स करने के बाद इसे आप 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दें ढककर। फिर हम आपको दिखाते हैं कि हमारा दही बड़े कैसा बना है। ये देखिए 15 मिनट हो चुका है, दही बड़े अच्छे से फूल गए हैं। देखिए काफ़ी साइज़ में बड़ा भी हो गया है और ये दही को अच्छे से ऑब्जॉर्ब भी कर लिया है। तो आप इस तरीके से चने दाल का दही बड़े बनाकर खा सकते हैं। अगर आपको उड़द दाल का दही बड़ा पसंद नहीं है तो आप इस तरीके से बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you.